हेलो दोस्तों, Rashmika's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज फिर मैं शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी। इसे आप लंच बॉक्स में बच्चों को भी दे सकते हैं और ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है, साथ के साथ बहुत ही हेल्दी है। प्रोटीन की कमी को भी दूर करेगा ये। इसमें भर भर के आपको प्रोटीन मिलेगा और ख़ास करके बच्चों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है।
चलिए
फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर अंकुरित की हुई एक कप दाल ले ली है मूंग की, और ये जो दाल है तीन से चार दिन में बहुत ही अच्छे से अंकुरित हो जाती है। तो बस यहाँ पर मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है और इस दाल को हम पहले अच्छे से दो तीन बार धो लेंगे, उसके बाद इसको मिक्सी के जार में डाल देते हैं और थोड़ा सा पानी डालेंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा ही डालना है जितने में ये जो दाल है वो अच्छे से पीसकर तैयार हो जाए। तो यहाँ पर हमने दाल को पीस कर तैयार कर लिया है। तो दाल को हम इतना ही पीसेंगे, इससे ज़्यादा इसको ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। एक बर्तन में मैं इसको ट्रांसफ़र कर रही हूँ और यहाँ पर हम कोई पानी वगैरह और नहीं डालेंगे, ठीक है। तो बस यहाँ पर मैं कुछ सब्जियाँ डाल रही हूँ। तो दो बड़े चम्मच भर के मैं डाल रही हूँ बारीक कटी हुई प्याज, दो बड़े चम्मच शिमला मिर्च और दो बड़े चम्मच भर के मैं डाल रही हूँ यहाँ पर ग्रेट की हुई गाजर और हरा धनिया डाल रही हूँ। यहाँ पर आप अपने पसंद की कोई भी सब्जियाँ डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। एक मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ बारीक कटी हुई। हरी मिर्च ऑप्शनल है, अगर नहीं पसंद तो ना डालें। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच भर के धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल रही हूँ। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ अदरक लहसुन और हरी मिर्च का थोड़ा सा पेस्ट एक चम्मच। अब मैं एक छोटी कटोरी भर के डाल रही हूँ सूजी और दो बड़े चम्मच भर के डाल रही हूँ दही और मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक चम्मच भुनी हुई काली सरसों। काली सरसों को ना भून कर ही डालें, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इस नाश्ते में। कच्ची बिल्कुल भी ना डालें, नहीं तो नाश्ता जो है वो कड़वा लगेगा। तो सारी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे बढ़िया से। तो बैटर यहाँ पर हमारा एकदम परफेक्ट तैयार है। इसको हम चार पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं और चार पाँच मिनट के बाद हम इसको चेक कर लेते हैं। तो जो हमने सूजी डाली थी वो फूल गई होगी, मतलब कि अच्छे से सारी चीज़ें हमारी तैयार हैं। अब हम गैस को ऑन कर लेते हैं और नाश्ता बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने नॉन स्टिक पैन लिया है और गैस को हम कम रखेंगे इस नाश्ते को बनाते टाइम। तेज़ गैस पर नहीं बनाना है, नहीं तो ये नाश्ता नीचे से तो जल जाएगा और जो अंदर है वो कच्चा ही रह जाएगा। तो बस यहाँ पर क्या करेंगे, थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला है तवे पर। आप चाहे तो नॉन स्टिक पैन पे बिना तेल के भी इस नाश्ते को बना सकते हैं।
अब मैं यहाँ पर छोटी छोटी टिक्कियाँ बना रही हूँ। स्पून से भी इसको बना सकते हैं, मैं यहाँ पर हाथ से ही बना रही हूँ। तो इस तरीके से सारी टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे तवे पर। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर पनीर ग्रेट किया हुआ ऊपर से लगा दिया है। इससे बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनेगा, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। तो बस इसमें हम अच्छे से पनीर वगैरह लगाकर तैयार कर लेंगे और कम गैस पर इसको सेकना है ताकि अच्छे से अंदर तक सिक जाए। जब ये नीचे से सिक जाएगा तब हम इसको इस तरीके से पलट देंगे। तो पलटते हुए ये नाश्ता हम सेक कर तैयार कर लेंगे। तो बहुत ही कम तेल में हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा, जो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। प्रोटीन से भरपूर हमारा ये नाश्ता बनाना बहुत ही आसान है और इसको आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और ब्रेकफास्ट में इसको आप चाय के साथ भी ले सकते हैं। बहुत ही लाजवाब लगता है। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो नाश्ता है एकदम तैयार है और बहुत ही लाजवाब लग रहा है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। बनाना भी इसे बहुत ज़्यादा ही आसान है। तो इसको आप चटनी के साथ, चाय के साथ एंजॉय कीजिए। कैसी लगी आज की रेसिपी कमेंट कर ज़रूर बताना। Thanks for watching.